हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है मैं आपको एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूं जो कि HNBU की तरफ से आया है सारे ही कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने BSc nursing, ANM, GNM, paramedical का एग्जाम दिया है। तो ये जो अपडेट है ये आपका काउंसलिंग से रिलेटेड है, ठीक है। और एक गुड न्यूज़ भी है कि वो गुड न्यूज़ ये है कि जो आपकी सेकेंड राउंड की काउंसलिंग थी वो दोबारा से ओपन हो चुकी है, ठीक है। तो आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को प्लीज एंड तक देखना ताकि आपको जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इसके बारे में मिल सके, क्योंकि आईएनसी यानी कि इंडियन नर्सिंग काउंसिल की एक नई गाइडलाइन आई है कि आपका जो सेशन है नर्सिंग का, नर्सिंग के कोर्स का, उसको थोड़ा चेंज करा गया है, उसके शेड्यूल में चेंज किया गया है, जिस वजह से जो है काउंसलिंग का शेड्यूल भी कुछ इस प्रकार से चेंज हो गया है, ठीक है। तो मैं आपको पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे लेकर चलता हूं, फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि जो चेंज हुआ है वो आपको कैसे देखना है, कहां पर मिलेगा। तो पहले आपको जो है HNBU की वेबसाइट पे आना है, यानी कि H N B U M U dot A C dot in. इस पे जब आप आओगे तो सेकंड वाला जो ऑप्शन आ रहा है नर्सिंग पैरामेडिकल 2021 रिजल्ट एंड काउंसलिंग, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर जो है पहले पेज पे आपको कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। इसके बाद जो है apply for counselling round 2 पर आप क्लिक करना। उसके बाद ठीक है, जो भी आपका कोर्स है आप किसी पे भी क्लिक कर सकते हो। वैसे वो जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जैसे सपोज मैंने थर्ड वाले पे, अ, क्लिक करा कि apply for counselling round 2 BSc nursing, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद देखो यहाँ ऊपर की तरफ, अ, ये जो आपका चल रहा है, मतलब जो फ्लैश हो रही है इंफॉर्मेशन कि seat matrix BSc nursing round 2 state quota, फिर seat matrix BSc nursing round 2 management quota. इसके बाद जो आएगा आपका थर्ड वाला वो है schedule for round 2 counselling, ठीक है। ये अपडेट इनको वैसे देना चाहिए था ऑफिशियली, मतलब हाईलाइट करना चाहिए था, लेकिन इन्होंने किया नहीं। तो schedule for round 2 counselling पे जब मैं अब क्लिक करूंगा तो एक नया शेड्यूल आ चुका है, ठीक है। ये देखो यहाँ सबसे ऊपर इन्होंने लिखा है रेड कलर से हाईलाइट करते हुए revise schedule for second round counselling, ठीक है। और ऊपर आपको पता ही लिखा है कि उत्तराखंड स्टेट नर्सिंग या पैरामेडिकल काउंसलिंग 2021। अब देखो जो आपकी, अ, मतलब काउंसलिंग ये था कि 24 तारीख तक बंद होने वाली थी, तो यहां पर देखो क्या लिखा हुआ है सेकेंड राउंड के लिए कि online re registration application form and choice filling by first round registered candidates and candidates opting for seat up seat upgradation, ठीक है। अब इन्होंने जो डेट कर दी है वो कब से कब तक कर दी है, 22/12/2021 से लेकर 31/12/2021 तक, ठीक है। ये जो डेट थी ये पहले आपकी 22 से 24 थी और 25 को इन्होंने लिखा था कि आपकी डेटा की प्रोसेसिंग होगी और 26 तारीख को जो है आपकी सेकंड काउंसलिंग का रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन अब शेड्यूल में थोड़ा चेंज है, तो जो भी स्टूडेंट्स आप वेट कर रहे हैं कि भाई कल रिजल्ट आने वाला है, कल रिजल्ट आने वाला है हमारी सीट अलॉट होने का, तो ऐसा नहीं होगा।
अब क्या होगा, अभी किसी की भी अगर काउंसलिंग रह गई है सेकेंड राउंड में, कोई छूट गया था कि वो काउंसलिंग फिल नहीं कर पाया है, ठीक है, तो उसके लिए बहुत ही अच्छी एक गुड न्यूज है कि वो काउंसलिंग को फिल कर सकता है, ठीक है। तो अभी भी जो है आप फीस पे कर सकते हो, दोबारा रजिस्ट्रेशन कर सकते हो अपने सेकेंड राउंड का, अगर आप करना भूल गए हो या आपको ये नहीं पता था कि लास्ट डेट क्या है, तो लास्ट डेट जो है वो एक्सटेंड हो चुकी है। ओके, तो 31 तारीख तक शाम को 5 बजे तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो सेकेंड राउंड के लिए, और 1 तारीख से लेके 4 तारीख तक आपका डेटा प्रोसेसिंग होने वाला है, यानी कि अब ये 3 दिन लेंगे डेटा प्रोसेसिंग के लिए, पहले ये 1 दिन ले रहे थे। और जो आपका रिजल्ट है सेकेंड राउंड का ये आएगा आपका 7 जनवरी को, ठीक है। तो 7 जनवरी 2021 को अब आपको बहुत ही ज्यादा लंबा वेट करना पड़ेगा, यानी कि आपकी टेंशन्स भी अब थोड़ी ज्यादा बढ़ जाएंगी, क्योंकि जो रिजल्ट आपका कल आने वाला था सेकेंड राउंड की काउंसलिंग का, वो अब आएगा 7 जनवरी 2021 को रात में 8 बजे के बाद, ठीक है। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है, बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होगा क्योंकि वेबसाइट पे उन्होंने हाईलाइट करके ये चीज नहीं बताई है कि जो आपका शेड्यूल है वो रिवाइज हो चुका है, ठीक है। और उसके बाद जो है एक और अच्छी चीज है कि यहाँ पर आपको कॉलेज जो मिलेगा सेकंड राउंड की काउंसलिंग में जो रिजल्ट आएगा उसके बाद आपको पूरा एक हफ्ता दिया जा रहा है कॉलेज, अ, जो आपको अलाउट हुआ है वो ज्वाइन करने के लिए। पहले जो है सिर्फ आपको 2 ही दिन दिए जा रहे थे, ठीक है। तो पहले जो 2 दिन दिए जा रहे थे, अब आपको जो है पूरा एक हफ्ता मिलेगा, यानी कि आप आराम से अपनी सारी चीजों को अरेंज कर सकते हो, आराम से जाके कॉलेज में एडमिशन करवा सकते हो। ओके, अब बात करें उसके बाद मॉपअप राउंड की काउंसलिंग के लिए, तो मॉपअप राउंड की काउंसलिंग का भी जो शेड्यूल है वो चेंज हो चुका है, ठीक है। तो पहले जो मॉपअप राउंड की काउंसलिंग होनी थी वो शायद आपकी 29 या फिर 30 से होनी थी। ओके, इसमें क्या होगा, जैसे 16 तारीख तक, अ, मतलब ये है कि लास्ट डेट जो है 16 तारीख होगी, 16 जनवरी 2000, ये यहाँ पर लिखा था 16 जनवरी 2022 जो है वो आपकी क्या होगी, लास्ट डेट होगी कॉलेज को ज्वाइन करने की। उसके बाद क्या होगा, 19 जनवरी 2022 को सुबह 10 बजे के आसपास या दोपहर तक जो है आपकी सीट मैट्रिक्स आ जाएगी, यानी कि सेकंड काउंसलिंग की जो सीट्स होंगी वो जिसने ले ली होगी वो ठीक है, और उसके बाद भी अगर कुछ सीटें खाली रह जाती हैं तो वो मॉपअप राउंड के लिए आ जाएंगी, अ, डिस्प्ले हो जाएंगी आपकी सीट मैट्रिक्स, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा, 19 तारीख से 21 तारीख 2 ही दिन मिलेंगे आपको, और 500 रुपये जो है मॉपअप राउंड की काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन चार्ज है वो आपको पे करना होगा, और अपनी डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने होंगे, फिर से चॉइसेस फिल करनी होंगी पॉप, अ, मॉपअप राउंड के लिए, ठीक है। और उसके बाद जो है 22 तारीख से 23 तारीख तक यानी कि 2 दिन जो है आपका डेटा प्रोसेसिंग में लगेगा, और 25 जनवरी 2022 को जो है रात में आपका मॉपअप राउंड का रिजल्ट आ जाएगा। ओके, और लास्ट डेट जो होगी कॉलेज ज्वाइन करने की वो 31 जनवरी 2022 होगी। तो अभी तक ये जो काम आपका 31 दिसंबर तक हो रहा था वो अब आपका 31 जनवरी तक होगा, ठीक है। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है। जो भी सारे HNBU के कैंडिडेट्स हैं वो आपस में इस वीडियो को शेयर कर देना, कहीं वो ऐसा ना हो कि कल जो है अपने रिजल्ट का वेट करते रहें, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो यूजफुल लगी होगी। मेरे साथ बने रहना, टेलीग्राम ग्रुप भी मेरा ज्वाइन कर लेना, Sarkaari Hut ऑफिशियल ग्रुप के नाम से है, जिसने भी अभी तक ज्वाइन नहीं करा है, ठीक है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट था, तो I hope आपको पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ आ गई है। अगर पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ आ गई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, इनकेस फर्दर कोई अपडेट आता है तो वो भी मैं आपको बता दूंगा, ओके। और कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं, okay. So thank you and have a nice day.